वेलकम फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे home first finance corporation limited के शेयर्स के बारे में। ये जो कंपनी है हाउसिंग फाइनेंस की बहुत अच्छी कंपनी है। कुल मिला के देखा जाए तो इस कंपनी के जो शेयर्स हैं काफ़ी अच्छे शेयर्स हैं, लेकिन करंट सिचुएशन के हिसाब से किस प्रकार से हम एनालाइज करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जब इसने अपनी लिस्टिंग की थी तो आप देख सकते हैं इसकी जो लिस्टिंग है पाँच सौ पंद्रह रुपये से इसने की थी और इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस पहले दिन किया था, लेकिन आज के टाइम में इसने नीचे की तरफ अपना जो है शेयर का रेट गिरा दिया है। कुल मिला के देखा जाए इसने पाँच सौ साठ रुपये तक अपना जो परफॉर्मेंस कर लिया है, काफ़ी अच्छे हैं। कुल मिला के देखा जाए तो इस कंपनी के जो शेयर्स हैं इंट्राडे के अंदर वेरी नेगेटिव शो हो रहे हैं, मतलब इसमें कुछ नहीं कहा जा सकता कि आप ले या ना ले, लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस कंपनी के शेयर्स आप ले सकते हैं, क्योंकि आने वाले भविष्य में इस कंपनी के जो शेयर्स हैं काफ़ी अच्छे बढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से, तो ये बुलिश की तरफ दौड़ रहा है, लेकिन आने वाले समय में ये थोड़े से ग्रोथ करेंगे और इस कंपनी के जो शेयर्स के जो रेट हैं आठ सौ से हज़ार रुपये के आसपास तक रहने के चांसेस हैं। उस ये मिडली हैं और हाईएस्ट हम बता दें एक हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में इस कंपनी के शेयर्स रहने के अनुमान हो सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो इसकी वॉल्यूम से काफ़ी अच्छी है और आने वाले समय में काफ़ी ट्रेंड फुल होने के अनुमान हैं। इस कंपनी की जो क्वालिटी है डज नॉट क्वालिफाइड, मतलब अभी क्वालिफाइड नहीं है क्योंकि ये स्टार्टिंग के शेयर्स हैं, फिलहाल चले हुए हैं। इस कंपनी की जो क्वालिटी रहेगी वो बिलो एवरेज रहेगी, काफ़ी अच्छी है और वैल्यूएशन भी इफेक्टिव रहेंगी और फाइनेंशियल ट्रेंड है इसकी वो भी क्वालिफाइड फ़िलहाल नहीं है। सेक्टर के अंदर इसका योगदान ग्यारह परसेंट है, सेंसेक्स के अंदर चौबीस परसेंट। इंडस्ट्री क्या है, फाइनेंस हाउसिंग सेक्टर की बहुत अच्छी कंपनी है। इसकी मार्केट का आप देख सकते हैं चार हज़ार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ है, मतलब जिस हिसाब से हम इसका हाउसिंग के अंदर कुछ कंपनी है जिसका जो मार्केट कैप है पाँच हज़ार करोड़ के आसपास है, तो उसके शेयर जो हैं आठ सौ से एक हज़ार के बीच में तो मिडली रहते रहते हैं और हाईएस्ट उनके एक हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में पहुंचने के चांसेस हो जाते हैं। पी रेशियो की बात करते हैं तो सिक्सटी वन चल रहा है, फिलहाल अच्छा चल रहा है, लेकिन आने वाले समय में इसका जो पी रेशियो है काफ़ी बढ़ जाएगा। अब बात करते हैं इसके प्रोमोटर्स की, थर्टी थ्री है और नॉन इंस्टीट्यूट में इसका योगदान टू पॉइंट नाइन फोर है, नॉन इंस्टीट्यूट में इसका योगदान उन्नीस परसेंट तक है। कुल मिला के देखा तो home first finance corporation limited के जो शेयर्स हैं आप डिलीवरी में चूज कर सकते हैं, इंट्राडे में बहुत रिस्की हैं। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी और आप ऐसे ही शानदार शेयरों के एनालाइज चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।